नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT news और पेश है राजस्थान की अब तक की ताजा खबरें। लॉकडाउन के दौरान देश के विभिन्न राज्यों में फंसे मजदूरों को उनके घर पहुंचाने के लिए विशेष ट्रेनों के साथ रोडवेज और निजी बसों को भी काम में लिया जाएगा। सीएम ashok gehlot ने बीती रात को अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक में कहा कि विशेष ट्रेनों के साथ साथ रोडवेज एवं निजी बसों के माध्यम से भी प्रवासियों को लाया जाए। इसके लिए पूरी प्रक्रिया निर्धारित करें। उन्होंने कहा कि प्रदेश में जिन स्थानों से विशेष ट्रेनों का आवागमन होना है, वहां माकूल इंतजाम के लिए अतिरिक्त अधिकारियों को लगाया जाए। वृद्ध और गर्भवती महिलाओं व बच्चों सहित ऐसे लोग जिन्हें अपने गृह स्थान पर भेजा जाना बेहद जरूरी है, उन्हें प्राथमिकता के आधार पर भेजा जाना सुनिश्चित करें। सूचियां तैयार कर संबंधित राज्यों के साथ साझा कर ली जाए। गहलोत ने कहा कि जो प्रवासी स्वयं के निजी वाहनों अथवा बसों के जरिए आना जाना चाहते हैं, उन्हें संबंधित राज्यों के साथ समन्वय कर जल्द पास जारी करवाए। वाहनों की व्यवस्था में सेवाभावी लोगों की भी मदद ली जा सकती है। राजस्थान के परिवहन मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास 1.5 माह से लॉकडाउन के कारण बाहर फंसे राजस्थान के प्रवासी मजदूर, विद्यार्थी और आम आदमी की घर वापसी पर दिशा निर्देश जारी किए हैं। उन्होंने कहा कि यहां से एमपी, यूपी, बिहार, बंगाल और देश में कहीं भी अपने घरों को लौटने वाले लोगों की वापसी की मॉनिटरिंग केंद्र के स्तर पर किया जाना जरूरी है। गाइडलाइन के अनुसार पास बनाने में कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। खाचरियावास ने परिवहन भवन में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से प्रदेश भर के आरटीओ की बैठक लेने के बाद ये बात कही। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री, उनकी और सरकार की मंशा साफ है कि इस संकट के समय पहले ही लॉकडाउन से परेशान लोगों को औपचारिकताओं के कारण परेशान नहीं होना पड़े। अगर कोई पास बनवाने के लिए डीटीओ आरटीओ के पास आता है तो पास उदारता से बनना चाहिए, कोई बहानेबाजी नहीं होनी चाहिए। राजस्थान जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग द्वारा प्रदेश में कोरोना के कारण उत्पन्न लॉकडाउन की स्थितियों और गर्मी के मौसम को देखते हुए राज्य के शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में निर्बाध पेयजल आपूर्ति के लिए प्रोएक्टिव तरीके से अग्रिम तैयारियों के साथ ठोस कदम उठाए गए हैं। जलदाय मंत्री डॉक्टर बीडी कल्ला ने बताया कि जलदाय विभाग एवं राज्य सरकार के स्तर से प्रदेश की पेयजल स्थिति की लगातार मॉनिटरिंग नियंत्रण कक्षों एवं कोविड-19 वॉर रूम के माध्यम से की जा रही है। प्रदेश में कहीं भी पेयजल संबंधी आवश्यकताओं के लिए धन एवं स्वीकृति की कोई समस्या नहीं आने दी जाएगी। नागौर जिले के खिंवसर थाने के एएसआई भंवरलाल मेघवाल को एसपी ने निलंबित कर दिया है तथा 2 कांस्टेबल्स को लाइन हाजिर किया गया है। विभागीय शिकायतों एवं कार्य प्रणाली में गड़बड़ी के चलते ये एक्शन लिया गया है। गौरतलब है कि हाल ही में एएसआई भंवरलाल का एक कथित ऑडियो वायरल हुआ था, जिसमें वो एक चाय वाले को धमकाता और गालियां निकालता सुनाई पड़ रहा है। राज्य सरकार ने प्रन्यास मंदिर श्री कल्याण जी महाराज डिग्गी मालपुरा जिला टोंक में 4 सदस्यों को प्रन्यासी के रूप में मनोनीत किया है। राज्य सरकार द्वारा प्रन्यासी के रूप में श्री हंसराज चौधरी, श्री सुरेश चंद्र शर्मा और श्री गोपाल गुर्जर तथा ठाकुर राम प्रताप सिंह को मनोनीत किया गया है। भरतपुर के सेवर थाना इलाके में सड़क हादसे में एक जूनियर रेजिडेंट डॉक्टर रोहिताश की मौत हो गई। रोहिताश की ड्यूटी उज्जैन के हॉस्पिटल में थी। डॉक्टर रोहिताश रात की ड्यूटी खत्म कर स्कूटी से अपने घर जा रहे थे। रास्ते में एक ट्रक ने डॉक्टर की स्कूटी में टक्कर मार दी, जिससे उनकी मौके पर ही मौत हो गई। पंजाब के श्रद्धालुओं को भोजन कराने वाले नागौर के लाडनू विधायक मुकेश भाकर और उनके कार्यकर्ताओं की रिपोर्ट नेगेटिव आई है। प्राप्त जानकारी के अनुसार पहले जिन 5 लोगों की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई थी, उनकी दूसरी रिपोर्ट नेगेटिव आई है। कुल 56 लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव आने के बाद प्रशासन ने राहत की सांस ली है। राजस्थान राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडल ने लॉकडाउन के कारण उद्योगों द्वारा अनुपालना रिपोर्ट पेश किए जाने में हो रही परेशानी को मद्देनजर उद्योगों को राहत देने के उद्देश्य से सभी औद्योगिक इकाइयों, संस्थानों को सभी प्रकार के अनुपालना रिपोर्ट प्रेषित करने के लिए 30 जून 2020 तक की छूट दी है। इस छूट में कारण बताओ नोटिस, सम्मति शर्तों, संवैधानिक नियमों की अनुपालना रिपोर्ट एवं व्यक्तिगत सुनवाई में दिए गए निर्देश सम्मिलित हैं। इस संबंध में राज्य मंडल जयपुर द्वारा 1 मई 2020 को आदेश जारी कर दिए गए हैं।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT news को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।